Very very welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मध्य प्रदेश असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम 2024 के क्लासेस में आप सभी का स्वागत है, जहां पे हम लोग एमपी जी के पेपर 1 का प्रिपरेशन करेंगे और पेपर 1 में आज हम लोग प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करेंगे। जैसा आप अवगत हैं कि पेपर 1 का जो यूनिट 4 है वो हमारा क्या है, आईसीटी। तो आईसीटी से जुड़े एक प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करेंगे, आईसीटी से जुड़े प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करते हैं और चलिए स्टार्ट करते हैं क्लासेस को। पहला प्रश्न आपके सामने, निम्न में से किसे एडिंग मशीन कहा जाता है? हमारा जो टॉपिक है आज, टॉपिक आप देख लें पहले कौन सा, कंप्यूटर एवं सूचना प्रौद्योगिकी, इसी से रिलेटेड एक सेट को सॉल्व करेंगे, कंप्यूटर एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। तो चलिए पहला प्रश्न आपके सामने है, निम्न में से किसे एडिंग मशीन कहा जाता है? एडिंग मशीन किसको बोलते हैं? पास्कलाइन, नेपियर्स बॉन, अबेकस या डिफरेंस इंजन। तो पास्कलाइन को कहा जाता है एडिंग मशीन, पास्कलाइन याद रख लीजिएगा। अगला है, किसे प्रथम यांत्रिक किसने प्रथम यांत्रिक कंप्यूटर बनाया जो भविष्य के कंप्यूटर के लिए प्रतिकृति सिद्ध हुआ? नहीं, किसने प्रथम यांत्रिक कंप्यूटर बनाया जो भविष्य के कंप्यूटर के लिए प्रतिकृति यानी कंप्यूटर का बेस बना, वो उसी के आधार पर कंप्यूटर का आगे निर्माण हुआ। तो किससे कहा जाता है वो, किसने बनाया? आर्किमिडीज, जॉन हैरिसन, मार्क और चार्ल्स बेबेज। तो इसका आंसर हो जाएगा कि कंप्यूटर की प्रतिकृति जो बनाई सबसे पहले वो थी चार्ल्स बाबेज, और इसीलिए उसको फादर ऑफ कंप्यूटर भी कहा जाता है चार्ल्स बेबेज को। तो डी नंबर आपका राइट आंसर हुआ। अगला बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये ENIAC, E N I A C, ENIAC का पूरा नाम क्या है? ये एग्जाम्स में आए हुए प्रश्न है। तो एनिएक का पूरा नाम क्या है? तो यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं, आप देखें कौन सा ऑप्शन सही है और अपना आंसर आप देने का प्रयास करें। चार ऑप्शन को आप देखें, मैं इसका सीधे फुल फॉर्म बताने वाला हूँ आपको और आप देख लें कितना नंबर पे मैच कर रहा है। अब स्टार्ट करता हूँ। E for electronic, N for numerical, I for integrator, A for and and C for calculator. तो कहाँ पर है? Electronic, numerical, integrator and calculator. कौन सा ऑप्शन मिला? ये तो शुरू में आपको मिल गया ए नंबर, तो ए नंबर आपका राइट आंसर बनेगा। एनिएक का फुल फॉर्म हो गया। अगला है, सर्वप्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर एनिएक किसने डिजाइन किया? अब चलिए उसी से जुड़ा प्रश्न आ गया। इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर जो पहली बार बना जिसका नाम था एनिएक, किसने डिजाइन किया था? यहाँ पर नाम बताना है, Von Neumann, Joseph M Jacquard, J Presper Eckert और जॉन मोस्ली, या ए और बी दोनों। तो इसका एनिएक के बारे में बता दें, एनिएक का जो डिजाइन बनाया था वो बनाया था एकट और मोस्ली ने, यानी सी नंबर जे प्रेस्पर एकट और मोस्ली, जॉन मोस्ली ने बनाया था इसे एनिएक का डिजाइन। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। कौन सा सही सुमेलित नहीं है? इसमें से एक सही सुमेलित नहीं, उसको आपको आंसर करना है। तो पहला है आपका जे प्रेस्पर एकट और जॉन मोस्ली ने एनिएक, बिल्कुल अभी हम लोगों ने पिछले प्रश्न में देखा, ये राइट है। अगला है ब्लेज पास्कल ने टेबुलेटिंग मशीन व पंच कार्ड बनाया, ये आपका नहीं है क्योंकि ब्लेज पास्कल ने एडिंग मशीन बनाया था, टेबुलेटिंग मशीन नहीं था। आपको यही आंसर मिल गया यहाँ पे। फिर भी आगे देख लेते हैं, हावर्ड एकेन ने क्या बनाया? मार्क वन कंप्यूटर, सही है। जॉन नेपियर नेपियर्स बोन, आपको ये भी याद रखना चाहिए ना, जैसे मैंने अंडर ये कर दिया आपको कि मार्क वन कंप्यूटर किसने बनाया है, तो हावर्ड एकेन। इसी प्रकार नेपियर्स बोन किसने बनाया? जॉन नेपियर। ये सबको भी रट लें, इससे भी डायरेक्ट प्रश्न आपसे मिल सकते हैं, मैंने प्रश्न में भी और प्रश्न आप ढूंढने का प्रयास करें, ठीक है, तभी आप एग्जाम में धोखा नहीं खाएंगे। किधर से भी प्रश्न आए आप उसे कर सकते हैं। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, कौन सा सुमेलित नहीं है, तो बी नंबर सुमेलित नहीं है, तो आपका आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट, कंप्यूटर की पहली सीढ़ी में कौन सा डिवाइस प्रयोग होता था? जब पहली सीढ़ी का कंप्यूटर बना तो कौन सी डिवाइस प्रयोग होती थी? इंटीग्रेटेड सर्किट यानी आईसी, नो, ये तो हाल फिलहाल में बनने शुरू हुआ ये, processor, micro processor, vacuum tube. तो कंप्यूटर की पहली सीढ़ी में प्रयोग होता था क्या? Vacuum tube, D number right answer बनेगा। अगला है वही है प्रथम पीढ़ी और किसका प्रयोग होता था, इसी से जुड़ा हुआ प्रश्न है। अब इसको मैचिंग करना है। प्रथम पीढ़ी में वैक्यूम ट्यूब, निर्वात ट्यूब बिल्कुल सही है। दूसरी पीढ़ी में ट्रांजिस्टर बिल्कुल सही है। तीसरी पीढ़ी में इंटीग्रेटेड सर्किट का प्रयोग आईसी सही है। चौथी पीढ़ी में चुंबकीय भंडारण उपकरणों का प्रयोग, तो बिल्कुल सभी ऑप्शन सही है। तो आपको याद करना है, रट लेना है, ये यहीं से ही आपको रट लेना है। प्रथम पीढ़ी में वैक्यूम ट्यूब, निर्वात, दूसरी पीढ़ी में ट्रांजिस्टर, तीसरी पीढ़ी में आईसी, चौथी पीढ़ी में चुंबकीय भंडारण उपकरणों का प्रयोग। तो चलिए एक दो तीन चार कहाँ पर है, तो सी नंबर आप देखें, ऑप्शन सी जो है आपका एक दो तीन चार है, तो सी नंबर राइट आंसर बनेगा। नेक्स्ट है, दो कथन है, इस पर आपको डिस्कशन करना है, विचार करना है। माइक्रो कंप्यूटर पर्सनल कंप्यूटर भी कहे जाते हैं, माइक्रो कंप्यूटर पर्सनल कंप्यूटर भी कहे जाते हैं, सही है। इसके मदरबोर्ड में सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी सीपीयू होता है, दोनों ही कथन सही है। तो और चलिए आगे बढ़ते क्या आप कह रहे हैं, केवल एक, केवल दो, दोनों सही है, दोनों में से कोई नहीं, तो, तो नहीं, दोनों सही है, आपका सी नंबर राइट आंसर बन रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से कौन माइक्रो कंप्यूटर का उदाहरण है? माइक्रो कंप्यूटर के उदाहरण कौन कौन है? लैपटॉप, पॉमटॉम, डेस्कटॉप या टेबलेट। तो ये सभी, ये सभी जो है माइक्रो कंप्यूटर के उदाहरण है। टेबलेट भी माइक्रो कंप्यूटर है, पॉमटॉम भी और डेस्कटॉप और टेबलेट सभी माइक्रो कंप्यूटर हैं। एक दो तीन चार सभी, तो ऑप्शन में आपका क्या है, सभी वाला ऑप्शन भी है डी में, तो सभी हो जाएगा, सभी माइक्रो कंप्यूटर हैं। सरकारी और निजी संगठनों में, सरकारी और निजी संगठनों डाटा प्रोसेसिंग के लिए किस प्रकार के कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है? Mini computer, super computer, mainframe computer और माइक्रो कंप्यूटर। तो सरकारी और निजी संगठनों में डाटा प्रोसेसिंग के लिए मेन फ्रेम कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। सी नंबर आपका राइट आंसर बनेगा। नेक्स्ट, सुपर कंप्यूटर गणना क्षमता को मापा जाता है। सुपर कंप्यूटर की गणना क्षमता जो है उसको सामान्यतः मापा जाता है। क्या चीज़ से मापा जाता है? FLOPS, M I P S, TIPS, F F, L O P S. तो सुपर कंप्यूटर का जब क्लास हुआ था मैंने बताया था सुपर कंप्यूटर की जो गणना होती है वो फ्लॉप से होती है, फ्लॉप से, है ना। तो फ्लॉप से सुपर कंप्यूटर की गणना होती है। ए नंबर आपका राइट आंसर बनेगा। फ्लॉप्स का फुल फॉर्म क्या होता है आप बताने का कष्ट करेंगे, क्योंकि मैंने क्लासेस में बताया है। आप जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें कि फ्लॉप का फुल फॉर्म। अपेक्षा है आप कर पाएंगे अगर आपने क्लासेस को किया है तो। भारत का पहला सुपर कंप्यूटर परम आठ हज़ार, परम एट थाउजेंड किस संस्था ने विकसित किया था? परम एट थाउजेंड को किसने विकसित किया था? तो परम एट थाउजेंड जिसका कि पूरा पूरा नाम क्या हो गया? पैरेलल मशीन, पैरेलल मशीन किस संस्था ने विकसित किया था? सीडैक ने। किस संस्था किस संस्था ने विकसित किया था? तो सीडैक ने किया था। ए नंबर आपका राइट आंसर बनेगा सीडैक। भारत का पहला सुपर कंप्यूटर कौन है? तो परम आठ हज़ार ही भारत का पहला सुपर कंप्यूटर है। भारत का पहला सुपर कंप्यूटर कौन हो गया? परम आठ हज़ार। और इसे किसने बनाया ये आपसे पूछा तो सीडैक ने बनाया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। विश्व का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर फ्रंटियर किस देश से संबंधित है? सबसे पहला आपको प्रश्न में प्रश्न बनाना है, विश्व का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर का नाम क्या है? फ्रंटियर। विश्व का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर का नाम क्या हो गया? फ्रंटियर। पूछा जा रहा है किस देश ने बनाया? जापान, जापान, चीन, यूएसए या जर्मनी। तो फ्रंटियर है यूएसए की कंपनी, है ना, सी नंबर यूएसए ने बनाया है। अगला है किसी बाह्य स्रोत से आने वाली, किसी बाह्य स्रोत से आने वाली कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में फीड की जाने सूचना क्या कहते हैं? जब कोई बाह्य स्रोत से सॉफ्टवेयर में कोई सूचना फीड की जाती है यानी डाली जाती है उसको क्या बोलते हैं? इनपुट, श्योर इनपुट। कंप्यूटर में डाली जाती है इनपुट होता है वो। नेक्स्ट, कंप्यूटर से यूजर तक, कंप्यूटर से यूजर तक परिणात्मक डेटा संचार के लिए कौन सी यूनिट उत्तरदायी है? यानी परिणाम देगा, रिजल्ट देगा। रिजल्ट हम लोग कहाँ देखते हैं वो आपको दिमाग लगाना है। तो चार ऑप्शन है, arithmetic logic unit, control unit, output unit या कोई नहीं। तो यहाँ क्या है, कंप्यूटर से यूजर तक परिणात्मक यानी रिजल्ट, रिजल्ट के लिए कौन सा हो जाएगा? Output, output unit. C number आपका राइट आंसर बन रहा है। Next sixteen number, central processing unit यानी सीपीयू कंप्यूटर की संपूर्ण गतिविधियों पर नियंत्रण रखता है। बिल्कुल ये सही है, ये सही है, इसलिए इसे कंप्यूटर का मस्तिष्क कहते हैं, सीपीयू को कंप्यूटर का मस्तिष्क कहते हैं। इसमें क्या है, दोनों ही सही है। तो ऑप्शन आपको चुनना कौन सा कथन सत्य है, केवल एक, केवल दो, उपरोक्त दोनों। तो जी हाँ, उपरोक्त दोनों ही सही है। सी नंबर आपका राइट आंसर बनेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट और कंट्रोल यूनिट किसके भाग हैं? यानी ए एल यू और C P U, A L U और सी पी यू किसके भाग हैं? C P U, memory, input, output.
अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट और कंट्रोल यूनिट किसके भाग हैं? ये आपका सी you control unit आपका सीपीयू के भाग है, सीपीयू की, C U control unit not CPU. C U और ए एल यू दोनों आपका सीपीयू का भाग है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का। ए नंबर राइट आंसर बनेगा। अगला है प्रोसेसिंग से पहले प्राइमरी मेमोरी में जो डाटा और निर्देश होते हैं, प्रोसेसिंग से पहले प्राइमरी मेमोरी में जो डाटा और निर्देश होते हैं वह किस यूनिट में ट्रांसफ़र हो जाते हैं? जहाँ पर उसको प्रोसेसिंग का कार्य होता है, जहाँ पर उसको प्रोसेसिंग का कार्य होता है। तो प्रोसेसिंग का कार्य कहाँ पर होगा? कहाँ पर होगा प्रोसेसिंग का कार्य? Input unit, arithmetic logic unit, a output unit या कंट्रोल यूनिट। तो ये आपका होगा बी नंबर। यहीं पर प्रोसेसिंग का कार्य होता है ए एल यू पर, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट पर प्रोसेसिंग का कार्य होता है। बी नंबर आपका आंसर हो गया। नाइनटीन नंबर, निम्नलिखित में से कंट्रोल यूनिट के कार्य क्या है? कंट्रोल यूनिट का कार्य क्या है? कंट्रोल यूनिट का कार्य क्या है? सभी उपकरणों को निर्देशित करना, कब कौन सा कार्य करना है, ए एल यू एवं मुख्य मेमोरी के साथ संचार करना, ये भी करना है, ये भी करना सीपीयू का काम। प्रोसेसर के कार्य को संपन्न कराने के लिए प्रोसेसर की सहायता करना, ये भी करता है। यानी तीनों अब तक सही आपको मिला है। चौथा ऑप्शन क्या है? इनपुट डिवाइस को निर्देश देना कि क्या रीड करना है तथा डाटा को मेमोरी के किस भाग व एड्रेस पर संग्रहित करना है। जी हाँ, ये भी आपका सही है। तो क्या हो गया? सभी सही है। सभी कहाँ है? डी नंबर पे ना, डी नंबर पे क्या ऑप्शन? सभी सही है, तो यही वाला आपका आंसर हो जाएगा, सही, सभी सही है। अगला है कंप्यूटर के चार मुख्य कार्य का चयन कीजिए। कौन कौन सा कंप्यूटर के चार मुख्य कार्य हैं? तो input yes, processing yes, output yes, storage yes, algorithm yes, यानी सभी, सभी कंप्यूटर के कार्य हैं। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? एक दो, दो तीन चार, एक तीन चार पाँच, एक दो तीन चार। ऑप्शन के अनुसार तो आपका एक भी सही नहीं है। यहाँ अगर हम फाइव लगा देंगे, एक दो तीन चार पाँच, तो फिर आपका डी नंबर आंसर बन जाएगा one two three four five, क्योंकि ये सभी आपका कह सकते हैं कि कंप्यूटर का कार्य है। इनपुट भी है, प्रोसेसिंग भी है, आउटपुट है, स्टोरेज और एल्गोरिथम, ये सभी काम किसका है? कंप्यूटर का। अब मैचिंग करना आपको, है ना, ये मैचिंग करना है, कौन सा पार्ट क्या काम करता है। डेटा संग्रहित करना है, यानी डेटा को संग्रहित कौन करता है? तो ये मेमोरी करता है। कंप्यूटर के सारे भागों के साथ समन्वय, कंप्यूटर में जितने भाग हैं सबके साथ समन्वय कौन करता है? सीयू करता है, कंट्रोल यूनिट सही है। कंप्यूटर के उपयोगकर्ताओं तक डेटा संचार, कंप्यूटर का जो उपयोग करता है उस तक डाटा संचार, यानी उपयोगकर्ताओं तक डाटा संचार, यानी आउटपुट हो गया, ये ना आउटपुट हो जाएगा। तो सी का क्या हो गया? चार। डेटा निर्देशों का बाइनरी भाषा में परिवर्तन, डेटा जो हम लोग निर्देश देते हैं उसको बाइनरी भाषा में परिवर्तन करता है, कौन करता है? इनपुट। तो क्या हो जाएगा? इधर दो सही था, एक दो चार तीन। चलिए देखते हैं ऑप्शन में एक दो चार तीन कहाँ पर है, तो सी नंबर आप देख रहे हैं एक दो चार तीन है, तो सी नंबर आपका राइट आंसर बन रहा है। तो आज के टेस्ट में इतना ही, मिलते कल एक नए क्लासेस में, और एग्जाम तक क्लासेस ये चलती रहेगी। MP assistant professor exams के लिए प्रिपरेशन अगर आप करना चाहते हैं हमारे साथ जुड़ सकते हैं, बिल्कुल फ्री में आप पेपर वन की कंप्लीट प्रिपरेशन कर सकते हैं और कोई फीस कोई पेमेंट नहीं है। और इसी प्रकार ये क्लासेस अभी नौ जून को आपका एग्जाम है, तब तक एक क्लासेस चलती रहेगी। और इसके बाद फिर सेकेंड यूनिट के सेकेंड कर सकते हैं, सेकेंड फेज का जो एग्जाम होगा उसके लिए भी क्लासेस स्टार्ट हो जाएगी। और आपका जिस भी फेज में एग्जाम है, आप अगर पेपर वन का प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो हमारे साथ जुड़कर बिल्कुल फ्री में आप पेपर वन का प्रिपरेशन कर सकते हैं। और हमारे साथ जुड़ने के लिए दोस्तों कोई फीस कोई पेमेंट नहीं, बस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन को क्लिक कर लें और एवरी डे आप क्लासेस का लाभ ले सकते हैं, अपनी तैयारी को शानदार कर सकते हैं। Thank you, thank you very very much for watching this video and connecting with Exam Fighter No 1.